उत्सा होता है जो प्रधान मंत्री नरेंद मोदी का रोडशो होता है और सबसे बड़ी बात यह है कि लगातार दक्षण के दोरे पर प्रधान मंत्री नरेंद मोदी रहे हैं अगर देखे तो पिछले सौ दिनों में सात्मी बार तमिल नाडू पहुचे हैं दक्षण पर है हमेशा ततपर रही है इस राज्ज में शेत्री दनों के साथ घरबंधन के साथ भाजपा चुनाओल रचुकी है लेकिन इस बार भाजपा ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है तमिल नाडू की सियासी परिद्रिश्य को बदलने के लिए सीधी तस्वीरे आप देख रहे परंपरागत तरीके से पुद्धान मंत्री नरेदर मोदी का स्वागत हो रहा है कुछ लोग बारती जनता पाटी के घंडे लेकर तो कुछ लोग पाउराडी पात्रों के रूप में अपने को सजध़कर वहां पर पहुंचे हैं विशेस आकरशन देखने को बिलता है चोटे-चोटे बच्चों को लेकर माताएं बहने पहुंचती है और एक अलहदा अंदाज एक अलह विशेस्ट आकरशन प्रधान मंत्री के व्यक्ति पुता लोगों को खीच लेकर आता है किसी विराजियतिक जल से संपत धों लोग लेकिन रूप्शों की जब बात होती है तो बड़ी संख्या में जनता जनारदन पहुशती है अपने प्रियनेता की एक जलग देखने के लिए परंपरागत तरीके से स्वागत किया जा रहा है पुश्पवरशा करके स्वागत कभी जनता जनारदन मौदूदा वहां के लोग हमारे समभादाता रिशी कुमार हमार यह रोड़शो और क्या कुछ रोड़ के अपने वो है मतलब जो रूट होगा वो क्या कुछ है और हम देख रहे हैं कि उत्ता खुद बैया करते हैं रिश्यों में रिश्यों हम अपने समभादाता रिशी कुमार से जुड़वे की कोशिश करेंगे यह सीधी तस्वीर हमें मिल रही हैं चैन्नाई से प्धान मंत्री नरेंद्रमोदी की एक जहलक देखने के लिए लोगों का जनसेलाब उमल पड़ा है और लगातार प्धान मंत्री नरेंद्रमोदी कमिल नादू के दोरे पर रहे हैं इससे पहले अगर चाहे राम मंदिर की प्राल प्रतिष्ठा से जुड़े हुए कारिकर्मों को अगर देखे तो अनेक मंदिरों में जाकर दक्षण के अनेक जबहों पर जाकर प्धान मंत्री नरेंद्रमोदी पूजा आर्शना की थी और इंता जनारदन के सामने सिर जोका कर हमारे समवादाता रिशी कुमार हमारे साथ जुड़े हुए हैं रिशी आप से जानना चाहेंगे अगर देखे लगातार प्रधान मंत्री का ये दोरा दक्षणी राजियत तमिल नाडू में अगर देखे तो ये कहा जा रहा कि पिछले क्या कुछ रूट है इस रोड़ शो का और साथी साथ किस तरीके का उत्साह देखता है जनता के बीच पर रिशी अगर हम उनके यात्राओं के दोरान लेखे खासर के तमिल नाडू की यात्राओं के दोरान उन्हों ने इस बात को रेखांकित किया है कि जो भारत की सहिसिक सहार्द है और काशी और तमिल का जो संगम है उसको यहाँ पर विस्तार करते हुए दिखाई दे रहे हैं प्रदान मंस्री नरेद्र मोधी और इस पूरे के पूरे रोडशो को अगर हम देखें तो यहाँ पर तमाम जो कलाकार हैं अपने जीत, संगीत और दिर्ट के माध्यम से यहाँ पर उनके स्वागत ले एकत्रित हुए हैं हमने देखा है यहाँ पर स्वाथ पूर्स ऐसे भी लोग प्रेकित यहाँ पर एकत्रित हुए और उनके अविवादन के लिए उनकी एक जलक पाने के लिए यहाँ पर मौदूद रहें अपनी जिसे कहते हैं बौडी लेंग्विज के माध्यम से वो लोगों से जुड़ते हैं और जैसे कि हम पा रहे हैं कि पुछ वर्शा के माध्यम से और तमाम जो लोग हैं उनमें एक अस्तीम उस्ता दिखाई दे रहा है इस समाइने में जबकि पदानमंतरी जब भी जन्ता के साथ दुकाशे को होते हैं तो एक जोनों के बीच में पदानमंतरी जन्ता के बीच में एक सामन जेस्ती और जिसे कहते हैं सरकर भी बिखता है जहांफर अबने तमाम लोगों से बाद की कोनों ने यहीं बताया कि जो इस समय माहौल है और इस माहौल में वो प्रदान नंत्री को चेखने के लिए और उनका उप्सा वर्धन करने के लिए यहां पर एक प्रिप दिए प्रिशी अगर देखें चुनावी मौसम चल रहा है इस तरीके से आपने जिक्र किया काशी तमिल संगमम का सोमनाथ तमिल संगमम का इन सब का आयोजन पिछले दो वर्षों से हम देख रहे हैं कई वर्षों से देख रहे हैं राजिनीतिक परिणाम या जनादेश इससे इतर भी एक बात हम और यहां पर चर्चा करना चाहेंगे कि जो कहीं न कहीं एक उत्तर और दक्षण की संस्कृतियों में विलगाओ की बात कही जाती थी संस्कृतियों तो हमारी एक ही है लेकिन उसको व्याख्यायत्य परिभाशित करने की कोशिश की जाती थी कि दो संस्कृतियां है सच्चाईत्य यह सनातन संस्कृति आद्योपांत हिमाले से लेकर धनुषकोटी तक है तो किस तरीके से जो सामाजिक सामांजस से या जिस तरीके से हमारी जो परंपराएं हैं उत्तरदक्षण की दो परंपराओं में जो हल्की फुल्की खाई भी थी जो चाहे वो वैचारिक हो चाहे वो सामाजिक हो चाहे वो परंपरागत हो वो भी पटी है अगर आप देखे जो जैसे कि आपने कहा कि एक कोशिश होती थी प्राजनेतिक इस्थर पर जट्की सांच्कितिक और भारतिये इस्थर पर इसको हमने कभी नहीं देखा है। कोशिश में उन्हों ने इस बात को जनता के सामने रखा कि हम सब एक हैं और हमारी जो सांच्कितिक और जो राजनेतिक पहलू है अगर उसको भी देखें तो वो सब एक हैं और इसी वज़े से साथी समागम उसे माध्यम से जो उस्तर दक्षवी का जो बेल है उसको यहां पर क उसे सेंगोल को पमिल संकिती के से नेकर उनों ने पूरे जो संसुत में जब उसको पहुचाया तो वो एक ऐसा लम्हा था जिसमें हर पमिल ने इस बात को अपना गर्म मैसूश किया कि उन सब चीजों को आज एक ऐसे माहौल में रखा जा रहा है जिसमें कोई भी अलग नह होते हैं जो बचना करम होते हैं वो पेहर मैट्पूर होते हैं और हम इन पसीफों के मार्जम से एक दूसरे के साथ चुड़ते हैं और यही चुड़ा उसको इस्थाफिच करने के लिए आज ये रोग शो दिखाई दे रहा है जी जी राजदीतिक तोर चाकर देखें रिश को या इस तरीके से लगातार चुनावी धारदार प्रहार को चुनावी प्रशार को क्या आप मान के चलते हैं यह भाजपा का दक्षड़ा पत अभियान है अगर हम देखें तो यह चुनाव इस माइने में भी जाना जाएगा कि किस तरीके से बारती जिन्ता पार्टी ने एक इमानदार प्रयाद किया अपनी साकत के दम पर चुनाव में उतरने का अब तक हमने देखा है कि यहां पर अपनी उपस्चित को दरज कराने में जुटी रही हैं पहले भी हमने देखा है कि बारती जिन्ता पार्टी कभी DMC और कभी EIDMK के साथ मिलकर उसमें तुनाव गड़ाया उनके उनके बतुनाव से बाद बढ़नन हुआ लेकिन ये पहली बार है कि जब वो यहां की इस्थानिय जो राजनेतिक दल हैं उनके साथ मिलकर उन्होंने एक मोर्चा बनाया है इस मोर्चे नौ दलों की मदद से बीजेपी राजी के जो तमाम समीकरण हैं उनको साधने की कुशिश कर रही है और इसमें हम कह सकते हैं कि जो पी-एम के हैं पच्टानी मद्चल गाची सुब्से मजबूत साथी के रुप में उनके साथ है और ऐसे ही तमाम जो जटक हैं जिनकों की लेकर बीजेपी आगे बढ़ रही है अभी जटी को अगर इसमाइने में सफलता मिलती है जो कि कुशिश कर रही है लगातार और उन्होंने इन चुनावों के दोरान कोशिश यही है कि या तो अपने साथियों के साथ जहां वो जीते की सिती में उनको बच्रूप किया जाए और अपने सिंबल पर भी तमाम साथ जो जो कोशिश है जो जटी का रुख करके दक्षिण में अपनी सपह हासिल करने का यह चुनाव इस माइने में जाना जाएगा कि किस अच्छ तक प्रयास किये गए और इन प्रयासों को रिखांकित करने के बाद तक शफलता मिलेगी उसके माइने में एक बाटा के रुप म जबी इस पत्ता है कि जो चीजे पत्त लाई गई थी उसके में कितनी सफलता है जो जी आप हमाई साथ जुड़े रहे हैं हमारे सलाकार संपादक विनोद मिश्र भी हमाई साथ जुड़ चुके हैं विनोद जी ये तस्वीरे हम देख रहे हैं जबरदस उस्ता लोगों में पुश पोवर्शा करके प्रधान मंतरी नरे नर्मोदी का स्वागत लोग एक सेलफी लेने के लिए इन शणों को कैद करने के लिए मोबाईल में अपने ततपर दिख रहे हैं उत्सुख दिख रहे दिख रहे हैं और एक जबरदस उतकंठा दिख रहे हैं चाहे वो वृद्ध हो चाहे माताय बहने बुजूर्ग दिव्यांग तस्वीरे बहुत कुछ कहती है किन रूप पे आप देखते हैं कि पिछले सौ दिनों में सात्वी बार प्रधान मंतरी की तमिलनाडू की यात्र करनाटक के बाद अब कहीं न कहीं एक दक्षडा पता वियान की तरह तमिलनाड को भी फतह करने की कोशिस राजदीतिक रूप से इन द्रिश्चों को किस तरीके से परिभाशित करेंगे विनोद मिश्र कि मैं अभी सुन रहा था अपने रिपोर्टर इसी कुमार को और यह मैं देख रहा हूं जब यह द्रिश्ची को तो मैं कह सकता हूं कि अदभुत अकल्प निये कि अब तक जो डिस्कोर्ज था कम से कम उत्तर और दक्षिन को लेके आज वो लिजे लगता है कि जो संपुन भारत की बात जब आप कहते थे अभी अपने अपनी चर्चा में कही है तो मुझे लगता है कि सारी खाई जो है वो पक्ती नजराई है कि यह जितने उत्ता आप लोगों में देख रहे हैं और जिस तरह की उमंग है और प्रियम को के अविवादन रिले रहे हैं सबका तो आपको यह बात मानना पड़ेगा कि जब पीम मोदी कैसे हैं अब की बार चार सो पार तो यह चार सो पार का यह सबसे पते ध्वनी जो है वो इस लोगों के उत्सा से और इनके उमंगों से दिखाए देती है सबसे इंपॉर्टन्ट चीज यह है कि जो रिशिक माना भी बता रहे थे कि इस दौर में जो नेरेटिव है वो नेरेटिव कैसे दोस्त हुए है नेरेटिव दोस्त हुए यह एक दिन का नहीं है यह एक दिन का सुनी एक दिन में पूरा नहीं होता है इस रोटसोब में जो आप नजारा देख रहे हैं और जो प्रफुलित जो समाज है वो सारे जगह के लोग किस तरह से लाइन में ख़रे हैं चड़ने जैसा इतने ब्यस्ताम इलाके में आप गय सकते हैं कि इतने लोगों में इतनी फुर्शत नहीं है कि लोग प्राइम अपने बारी का इंदिजार करते प्राइम निस्टर को हाथ लाते हुए दिखें लेकिन यह जो खाई पटी है इसके पीछे कासी तमिल समागम की बहुत ही बहुत फून भूमिका रही है यह जो खाई पटी है वो पाध्यामेंट में इतने वर्सों के बाद तमिल संस्कृती का जो भजबाहत संगोल है उसकी अत्थापना है यह जो पटी है वो युनाटेट नेशन में जब प्राइम निस्टर कहते थे कि दुनिया की कोई भी गर्प्राचीन भासा है तो यह हमारी तमिल भासा है यह तमिल संगम का जो यह पुराना हमारा इतिहास रहा है भारत की प दोलन के बाद और उस देरेटिव के बाद वो लोगों को यठात पता चला है जिस बात को पीम ने करके दिखाया है कि उत्तर से दक्षिन तक भारत एक है भारत की सर्धावित्ता एक है भारत की संस्कृति एक है तो उसकी आपको पर दोरी दिख रहे थे दूसरी बात जो र प्राइन में पाड़ी बात करते से यह नावरत मां तो मैं यकीन दिलाता हूं एक यह योपी का इस हैच्त लाने वाला है जिन्यज ववे ऑपने अपने लीजर अपने अपने इलाके में वह अत्वार लीजर है उनकी अपनी एक भूमिका है बीडेशी ने पहली पारी है नो अपने कार्डिकरता पर अपने काड़ पर अपने अध्यक्ष पर बहुरसा चिया है कि आपका विजेटी के साथ हमेलेंस तोर लेंगे जब तक यह अपना मलेकों नहीं हटाते हैं और प्राइमिनिस्टर मोदी और विजेटी ने उसे नहीं माना और अपने अन्ना मलेकों अस्थाफित किया तो आज देखिए कि अन्ना मलेक इन सारे AIDMK, DMK के एगेंस में एक द्रूम बन गए हैं, एक सेंटर बन गए हैं लोगों में एक यकीन दिलाया है जमीनी अस्थर पर काप करके, किस्कमानदारी से काम करके, हम करना तक हम तमिलाडू में एक नई विसार लेजा करते हैं खते हैं तो यह उनकी भी भूमिका आपके सकते हैं कि अने त्रूत की भी है, तो कार्ज करदाहों की भी है, जो तर मिलाडू में इतले बरसों से जगन, आपके सकते हैं, लगातार बेहनत करके, पिछी कुपाल से वो दो डोर पहुंच रहे हैं और ये भीर आज उनके उस मेहनत का प्रतिफल दिखाए देता है इतनी जवर्दस्त जनसमर्थन की फसल दिखा रही है पूरी दुनिया को पूरे देश को दूसरे राजदितिक दलो को आपसे जाजना चाहेंगे कि अब अगर आप देखें तो किस रूप पे इस चुनाओ को देखते हैं आपने का जिए दहम होगा ये चुनाओ सामाजिक सांस्कृतिक दिश्चिकोर से तो युनोजी ने इसे व्याक्षाइद किया ही राजदितिक रूप से इसके बड़े प्रतिध्वनी सुनाई देंगे जो भी आएंगे क्योंकि ये चुनाओ ऐसे समय में हो रहा है जब AIA-DMK से भाजपा का गठबंधन नहीं है ये चुनाओ ऐसे समय में हो रहा है जब राजदितिक शुनक रूप में AIA-DMK का करिश्माई व्यक्तित और नरेतित तो जहल अलिता का तमिलाडू की राजदित में नहीं है ऐसे समय में हो रहा है जब दोनों राजदितिक दलों का जो के स्वाभावी के रूप में माने जाते थे AIA-DMK और BJP वो साथ-साथ नहीं है लेकिन तमिल मनुला कांग्रेस और PM के जैसे राजदितिक दल है किस रूप में देखते हैं कि जो वीक्यूम यह फिर जो राजनीतिक कमी यए फिर राजनीतिक REPLACEMENT की बात आती है चाहे वो कांग्रेस वीरोधी मतों का हो चाहे वो AIA-DMK के राजनीतिक रसाकशी से उपजे बतों का हो या फिर डीम के विरुदीमतों का हो उस पर कहीं न कहीं भाशपा की नजर है रिशे अजर में देखाए रही है तो उन्हें पुरा कॉंपिडेंस है कि अब हम अगे बढ़ेंगे और अगे बढ़ने का चंकल लिया गया था तो उसके लिए पूरी रड़नीती बनाई गई और उस रड़नीती में उनों ने ये पाया कि जो एएए डीयम्टी का इस समय जो इस्टिथी है कि हमें देखा था कि अन्ना और अम्मा के आसपार पूरी राज़ीती ता तामिलाडूखी रहती थी आज एक तरब से शुरिता दिखाई दे रही है वहां दिखाव भी है नित्रुटी की कमी है जो कि इस समय चाहता है कि उसकी बात सुनी जाए क्योंकि यहां पर हमने देखा है कि डीयम्टी के विरोज में अब वो उस तरीके का कीखा विरोज कहीं नहीं दिखाई देता अगर वो दिख रहा है तो बार्सी जन्ता पार्टी उसको सीरे काउंटर करना चाहती है और उन लोगों की आकांग्शाओं और उप्रिक्षाओं को समाहिद करके एक नित्रत देना चाहती है इसी तरीके से हमने देखा कि विरोज दिख जी कह रहे थे कि रिशे तर्से पार्ती जन्ता पार्टी ने जो अपने कारेकरथा में वहोऊसा दिखाया और अपने पार्टी के पजर्यक्ष के मेट्रुप में एक सरफा लेते हुए कहा कि हमें आपके जिरुत नहीं है हम कह सकते हैं कि आज आआएंडिया का जो एलाइंस है कहीं पर साथ में है कहीं पर वितों में हैं लेकिन भाति बर्चिनता परेनाडी ने इसlish प्रसंट शफलता के बात चाहे वो उस्तरपदेश वो या सुठण में लाडीip पर भी इफित्वात की कोई नियाइस नहीं मुट्री पुदेश का जिक्र कर सकते हैं कि वहां पर अलों ने चोटे-चोटे अलाईज को तमाम सम्मान दिया और ऐसे हैं लोगों को तमाम जो भागेदारी दिये कर दिये दो भागेदारी का सबस्कता का सबस्की बड़ी दूफना क की बनाने में कदू कर दिये। इसी वज़े से यह मैं कहरा हूं कि चलाव बेहज महत्पूर होगा और सी साइडिक वेक्टर बन सकता है आने वाले समय में इसको कि इन प्रयासों के तौर को स्दानमेंदी कि प्रयासों के तौर पर हम देख सकते हैं सौ दिनों के अंदर सी साथी वार इसको जाता है हो रही है तो इसका कहीं न कहीं ही परड़ाम जरूर आएगा और इस परड़ाम है कि हम कहते हैं कि हरेक इन पूद का आउपट होता है प्रदान मंत्री रुकने साथी परड़ाम जरुड़ाम जर्चाओ नहीं कि इसकी तरीके से यहांपर शुन जिनाता है वहाँ पर वो शिखर में उसको कन्वर्ट करते हूँ यह समान चीज़े हैं कि स्याथ तोर पर प्रदाम मंत्रीम जदे जिर्मोजी को एक ऐसे नेता की रूप में साफिश करते हैं आजादी के बाद जो हर चीज को जिम्मेदारी से लेता है और हर चीज की जिम्मेदारी को पर चीज करता था कि वहाँ पर प्रदाम में साथी जिम्मेदा पाइटी इकने प्रिपेंट गोमत के वहाँ पर चरकार बनाई जिए जो फाया कल्स हुआ है किसमें जो रड़नीती है जो सामंजित से है साधागिता है साधेदारी है यह ब्रेद मैश्पूर है क्योंकि पढ़े लगारे हैं सफ्पूः ओर्ता कर रहें और पधान मंछो ने ले एंगे जो चाहि twenty यह इस तरीके की जो जो दिर्ष आरे हैं तरीके की दीवांगी हमने नेताओं के प्रत्रदक्षर में देखी है माफ करिएगा अभी नेताओं से फारी कि पूरी दक्षड की रादनीता भी नेताओं से भरी पड़ी रही है किसी नेता को इस तरीके का पुरल अद्रिश है कि इस तरीके से जन्ता जनार्दन का जबर्दस उच्सा मेंदा दिखा हूँ पिल्कु देखें है असीम हम कहते थे ना पहले क्राउड पुलर हमें रिसे ही होते तो श्यासत में समाम रादने सिग्दल इस बात की तोशिश करते थे कुछ ऐसे जोगों को काटी में शामिल किया जाए इससे कि लोगों उने ठेखने के लिए आज भार्ती रादनीशी में प जो ठाद है जो कामकाज है और जो शैली है उसको यहाँ पर हम रेखांकित होते हुए जगए जग इतवान मंत्री अरेंद्र मोटी के अभिवादन में हम देख रहे हैं कि लौने तरफ यह पर हम जो अजवादन उकर से हुए जो लोग है यह इस्सों हुनारे है तो ज़ू है यहां पर दिख रहा है और राजने से गुरुट से हम देखें जिए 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 आप हमाई साथ बने रहे हैं हमाई साथ विदोध मिश्र विजू रहे हैं जिए जिरोट जी तस्वीरे किसी राजनेतिक दल की नीद उड़ा देने के लिए partir विपक्षी राजनेतिक डलों की क्योंकि जिस तरीके से दक्षिन की राजनीत कहीं न कहीं शेतिये शत्र पॉर चेत्री दलों वर ही समाही थी राश्टी एस्तर के जो राजनीतिक दल थे उनकी वहाँ पर उतनी पैट नहीं थी, पहली बार दिख रहा है, हल्का सा हम जिक्रिये करेंगे कि केवल यह राजनीति की यात्रा है केही रूप में न देखा जाए, प्रधान मंत्री नरेन मोदी का जो चाहे वो स पन्या कुमारी से श्रीनगर की पूरी यात्रा की, यह पूरा तीस, तैटीस, चौतीस वर्षों का जो पूरा का पूरा तप और तपस्या है, वो कहीं न कहीं भी एक बार फली भूत होती दिखती है, तब जब की अब राजनीतिक रूप से उसको उसके लाब भी लिये जान पर चलते हुए, अभी प्राइमनिस्टर के अलगवड यह काफिला कमसे का मुझे लगता है, तीन से चार किलो मीटर का यह चल चुका होगा काफिला, लेकिन आज पत का मिलाडू में यह भी जो है, जो है, जो इस है, वो अभी तक फिल्मी चितारों को और फिल्म से जिरे आते थे और तम लोग उनको जानते थे जब यह स्क्रीन पे पॉपलर हुए है, अपने अपने किर्दार में पॉपलर हुए है, तो जन्ता ने उनको पर आखों पे बिछाया और उनको एक माल लिया कि हमारे हीरो है, लेकिन राजनितिक सक्षियत के रूप में, आज अगर य आते हमारु इस देख रहा है कि स्केस ब्रहा प्लती स्वंन तो आप मान सकते हैं कि धिस्वोस पी अगरे मोर्या देघ्टा में जब दालए है ुर्यव धे करते हो र। है तो और मोदी ने अपने येआञ लीप में जो एक हिरयो बन के दिखाया इव ऑने संग पसके बच्चा साल का वो मुझे लगता है कि जनता उन्हें मानती है इस बास को कि पिये मोदी ने इस डेश के लिए और इस डेश के संगर्थ में अपने को अस्थाफित किया है तो डिफिरिटली आप कह सकते हैं इस डेश के जन्मानत के ओर हीरो है तो चेन्ने में इस भीर को देखके जब एक बात और से याद आती है आपसे बहुत सांदार सवाल किया था कि लोग वहां रिखी प्रोक्रेट करते हैं नेता हो या भी नेता लोग फूल के आते हैं अब में हरानी नहीं होगी और पाटियों की रैली निकल रही है और पाटियो कि लोगों ने देखा होगा हमने तो साथ पहली बार देखा है इस दौर में यह सब अजबुत इसलिए भी हो रहा है जब आपको मैंने बताया ना कि जब आप उस नेरेटिस को सब्सक्राइब करते हैं अभी पास राजियों के चुनाव हुए थे अचुनी आपको याद तो इस दिस्कोर्स कि तर्मिलादू से सुरू हुआ कि मोदी उस्तर भारत की बार्ती फीरा गई है लग्षिन में इनका फोई तरोकार नहीं है लेकिन पीए मोदी ने इस रोड़ सोबें उन सारे चीजों को जूट आ करा दिया है और यह जूटा करार देने ते वह कनेक्श अजया में आ रहे थे मंदिर उनकी पानपस के साथी आजया में ओर रही थी लेकिन संकल्प की सुरुआ को तुम्हारी से ओर एक नहीं समझेते लेकिन आज यह देख रहा है कि वह कनेक्शन क्या होता है लिए तो इस तरह की चीजें जम्हें हम लोग इस बाद की चाट्शा नहीं बात बनती है यह दखत पुडियास होता है लोगों के बीचाने का और विदो जिखर किया कि 1992 की एक्ता यात्रा की जिसके शुरुआत ड़्यवाटर बुल्डी बनुहर जोशी के साथ हुई और समापन श्री नगर हुआ बाद कर दो चान्यात हमारी से दुरू की ती तो हमें इस बात को यखीन मनना पड़ेगा कि प्यम का जो प्लैन है और प्यम जिस फ्लैन को लेके आगे बरते हैं यह बाद में लोगों को पता चलता है और लोगों पताते हैं चौकते हैं कि आसा कैसे हो गया लेकिन इसकी प्रिस्ट मूवी बहुत लंबे गहन चिंतन और उसकी प्रक्रिया से बुजड़ती है और उसके बाद प्येव में रोड सो लेके आते हैं और जब यह नरजाज गजारा हम देखते हैं तो लोग सच में चौक जाते हैं कि क्या तबेलादू में क्या चेनले में इस चरह के रोड मदरता और इस तरह के लोगों की फुक्रिती यह साथ हम क्या सकते हैं यह आप इजना इससे पहले कभी हुआ और जैड होगा यह होगा नहीं होगा यह बता तो नहीं लेकिन लोगों ने यह बात बता दिया इससे पहले के कई चुनाओं को विया आप दख्री राज्यों ने आपने कवर किया है इससे पहले के कई चुनाओं को विया राजनीतिक वंडित या फिर भाजपा की अपनी उम्मीद वो यह कह रही है कि करनाटक जैसा ही नया इतिहास करनाटक जैसा ही एक गड़ ही कहीं तबदील हो सकता है तमिल नाडू ही एक भाजपा के लिए किस रूप में जमीनी हकीकत लिए बना जा रहा हुआ है की जिस तरीके सा क्रामक पर चार्शाइली हो चाहिए उनके आक्रामक के सा प्रदेश अध्यक्शों को हो चाहिए नया आकरशन कहीं नहीं और साथी साथ नया जो गया राजनीतिक वैकियों निर्वाद जो उसका भी स्थान गरहन करने की आगे बढ़को कि एक बाद बढ़ रहे हैं कि चाहर को आगे बढ़ रहे हैं और तो इस तरी के पर इसुरी के पर इपानी में वो इस वाद को रिखां कि ऑज़ रहे हैं मिल्लाडी जी राज़ी तीन है कि उन्हें इस बात का आउसर मिला है कि इसे एक इमांदार प्रयास किया जाए तो इसके सभलता में बढ़ना जा सकता है और इसी प्रयास के दुछे उन्होंने अपने इखानी ये नेता गो इसी प्रवपला के बरत प्रीज पर लाए और तुनके जो प्रयास बढ़ए है उसमें अफनी मैने देखा आए कि जो ज़ुआ है उनके लगातार दक्षण के दोड़े पर प्रधान मंत्री नरेंद मोधी रहे हैं अगर देखे तो पिछले सौ दिनों में सात्वी बार तमिल नाडू पहुचे हैं दक्षण पर विशे इस फोकस है भाजपा का इस चुनावी संग्राम में करदाकक को यह तो दक्षण का द्वार माना जाता है लेकिन इस तो दूर दक्षणी राजे तमिल नाडू में भाजपा का आप एक्षित प्रधर्शन नहीं रहा और भाजपा वो बहतर प्रधर्शन करने के लिए हंदोशा ततपर रही है इस राजज़ में खेतरी दलों के साथ गडवंधन के साथ भाजपा चुना उलर चुकी है लेकिन इस बार भाजपा यह अपनी पूरी ताकत जोग दी है तमिल नाडू की सियासी प्रधर्शन को बदलने के लिए सीधी तस्वीरे आप देख रहे हैं चिंद्रई से जहां पर बड़ी संख्या में दानमंत्री नरेंदमोडी का अभिवादन करने के लिए लोगों का जंसेलाब उम्रा है सरकोपर लोग दो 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 तरफ कतार बड़ोकर पुद्धानमंत्री का अभिवादन कर रहे हैं तुषपरशा कर रहे हैं और देखे तो अलग-अलग तरीके से परंपरागत तरीके से पुद्धानमंत्री नरेंदमोडी का स्वाधत हो रहा है कुछ लोग भारती जनता पाड़ी के जंडे लेकर तो कुछ लोग पौराडी के पात्रों के रूप में अपने को सजधशकर वहां पर पहुंचे हैं अपने प्रियनेता की जलक देखने के लिए परंपरागत तरीके से स्वागत किया रहा है पुषपवर्शा करके स्वागत कर रही जनता जनारदन मौजूदा वहां के लोग हमारे संबादाता रिशी कुमार हमारे साथ जुड़े हैं रिशी हम देख रहे हैं तस्वीरे लोगों का उत्साह देख रहे हैं प्रधान मंतरी का देख रहे हैं किस तरीके से अभिवादन कर रहे हैं जनता जनारदन का अपने विशिष्ट अंदाज में कुछ मवर्शा के साथ साथ क्या कुछ कितना लंबा ये रोड़ शो और क्या कुछ रोड के अपने वो हैं मतलब जो रूट होगा वो क्या कुछ है और हम देख रहे हैं कि उत्साह खुद बैया करते हैं द्रिश्यों में हम अपने सब्भाद्याता रिश्यकुमार से जुडवे की कोशिश करेंगे ये सीधी तस्मीरे हमें मिल गई हैं चेन नई से प्धान मंत्री नरेंद्र मोडी की एक झ्छलक देखने के लिए लोगों का जनसेलाब उमर्क पड़ा है और लगाकार प्धान मंत्री नरेंद्र के दौरवे पर रहे हैं इससे पहले अगर चाहे राम मंदिर की प्रालप्रतिष्था से जुड़े हुए कारिकर्मों को अगर देखे तो अनेक मंदिरों में जाकर दक्षण के अनेक जगहों पर जाकर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोडी ने पूजा अर्षना की थी और शेंदन कर रहे तो अभिवादन का जवाब दे रहे हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जंता जनार्दन के सामने सिर्झ हुका कर हमारे सम्वादात्या रेशी कुमार हमारे साथ जुड़े हुए है hey प्रदान मंत्री का ये दोरा दक्षणी राजय तमिल नाडू में अगर देखे तो ये कहा जा रहा कि पिछले सौ दिनों में साथवी बार प्रदान मंत्री नरेन मोदी पहुचे हैं तमिल नाडू द्रिश्य खुद बया करते हैं लोगों का उत्साह, लोगों का जजबा, लो दिखता है जननता के बीच पर, रिशी. इस बात को रेखांकित किया है कि जो भारत की सौहार्द है और काशी और तमिल का जो संगम है उसको यहां पर विस्तार करते हुए दिखाई दे रहे हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी और इस पूरे के पूरे रोडशो को अगर हम देखें तो यहां पर कमाम जो कलाकार ह हैं अपने घीट, संगीत, और झृत्य के माधियं से यहां पर उनके श्वागत में एकत्रित हुए हैं हमने देखा है यहां पर क्ता इस पूर्ट ऐसे भी लोग क्तित जो यहां पर एकत्रित हुए और अविवादन के लिए उनकी एक जलक पाने के लिए यहां पर अपनी जिसे कहते हैं बॉडी लेंग्विज के माद्यम से वो लोगों से जुड़ते हैं और जैसे कि हम पा रहे हैं कि पुछ वर्षा के माद्यम से और तमाम जो लोग हैं उन्हें एक अस्रीम उस्ता दिखाई दे रहा हैं जब गडानमंतियों जन्ता के साथ खातिब होते हैं तो एक दौनों के बीच में पुछ जन्ता के बीच में हैं एक सामध्य सब्सक्राइब जिसे कहते हैं तारतम में बनता हुआ भी दिखता है यहां पर हमने तमाम लोगों से बात की तो उनों ने यहीं बताया कि जो इस समय माहौल है और इस माहौल में वो प्रदान नंत्री को पेखने के लिए और उनका उप्सा वर्दन करने के लिए यहां पर एकत्री दिए विशी अगर देखें चुनावी मौसम चल रहा है इस तरीके से आपने जिक्र किया काशी तमिल संगमम का सोमनाथ तमिल संगमम का इन सब का आयोजन पिछले दो वर्षों से हम देख रहे हैं कई वर्षों से देख रहे हैं राजनीतिक परणाम या जनादेश इससे इतर भी एक बात हम और यहां पर चर्चा करना चाहेंगे कि जो कहीं न कहीं एक उत्तर और दक्षिन की संस्कृतियों में विलगाओ की बात कही जाती थी संस्कृतियों तो हमारी एक ही है लेकिन उसको व्याख्याई परिभाशित करने की कोशिश की जाती थी कि दो संस्कृतियां है सच्चाई तो यह सनातन संस्कृति आद्योपांत हिमाले से लेकर धनुष कोटी तक है तो किस तरीके से जो सामाजिक सामांजस से या जिस तरीके से हमारी जो परंपराएं हैं उत्तर दक्षड की दो परंपराओं में जो हल्की फुल्की खाई भी थी जो चाहे वो वैचारिक हो चाहे वो सामाजीक हो चाहे वो परंपरागत हो वो भी पटी है अगर आप देखें तो पिछले वर्षों में पिछले दशक में अगर हम इस बात को रिकांखिक करें कि इस दौरान तो फास्तोर से प्रजानमंद की मोडिले पोशिश की है और इसको हम सफल होते हुए भी देख रहे हैं कि जो जैसे कि आपने कहा कि एक फोशिश होती थी जाजनेतिक इस्थर पर जब की तांखिक और जो भारतिये इस्थर देखा है अगर हमने देखा है कि भारत की सीमाओं पर अगर कोई नौर्ट का है अगर कोई पंजाबी है शिख जट है तो मराठी की में रहा है तो इस पूरे के पूरे वाहोल को हमने हमेशा से देखा है लेकिन स्याती रूप में अगर किसी ने इसको जोडने की कोशिश की है तो प्रभान मंत्री नर्जम्र मोदी ने कोशिश की है और इस कोशिश में उन्होंने इस बात को जनता के सामने रखा कि हम सब एक हैं और हमारी जो सांसिकितिक और जो राजनेतिक पहलू है अगर उसको देखें तो वो सब एक हैं और इसी वज़े से काथी समागम के माध्यम से जो उत्तर दक्षवी का जो बेल है उसको यहां पर कराया गया एक और आप तुमें घटना करम बताना चाहूँगा जिसमें की जो तो मिलाडू का एक प्रतीक है सेंगोल उसे सेंगोल को अगर उनों और ऐसे माहूल में रखा जा रहा है जिसमें कोई भी अलग नहीं है सब मिल जूकर आगे बढ़ते हुए दिखाई देते हैं और विकिसित भारत के लिए जो संकल्पना है जो साफिक की जा रही है उन संकल्पनाओं में इस तरीके के जो कारिकरम होते हैं जो बटनकरम होते ह हैं और हम इन पतीफों के मार्जम से एक दूसरे के साथ चुड़ते हैं जी और यहीं चुड़ाव को इस्थाफिच करने के लिए आज ये रोजशो दिखाई दे रहा है जी जी राजदीतिक तोर चागर देखें रिशी तो क्या कहेंगे कि करनाटक तो दक्षन का द्वार क को या इस तरीके से लगातार चुनावी धारदार प्रहार को चुनावी प्रशार को क्या आप मानके चलते यह भाजपा का दक्षडा पत अभियान है अगर हम देखें तो यह सुनाव इस माइने में भी जाना जाएगा कि किस तरीके से बाती जिन्ता पार्टी ने एक इमानदार प्रयास किया अपनी साकत के दम पर सुनाव में उतरने का अग Director हमने देखा है कि डंते और क्यार बाती दम कि के साथ मिलकर ही जो राक्षी पार्टियां है वो यहां पर अपनी उपस्तिति को गरजप करानी में कुसी रही है पहले छहने प्रशार कला यह इस देखा है कि बाती जियु कек एक कर दियू कि ररहाने बीजेपी राजी के जो तमाम समीक करण हैं उनको साधने की कुशिश कर रही है और इसमें हम कह सकते हैं जो पीएम के हैं पट्टाली मक्कल गाची सब्सक्ते मजबूत साथी के रुप में उनके साथ है और ऐसे ही तमाम जो घटक हैं जिनकों की लेकर बीजेपी आगे बढ़ अब बीजेपी को अगर इस माइने में सफलता मिलती है जो कि कोशिश कर रही है लगातार और उन्होंने इन चुनावों के दौरान कोशिश यही है कि या तो अपने साथियों के साथ जहां वो जीतने की स्थिती में उनको बज्रूप किया जाए और अपने सिंबल पर भी त प्रयास किये गए और इन प्रयासों को रिखांकित करने के बाद शफलता मिलेगी उसके माइने में एक दाटा के रूप में भी एक रिखांकित करता है कि जो चीजे पतक पर लाई गई थी उसमें कितनी सफलता है जी रिशी आप हमाई साथ जुड़े रहे हैं हमारे सलाकार समपादक विनोद मिश्र भी हमाई साथ जुड़ चुके हैं विनोद जी ये तस्वीरे हम देख रहे हैं जबर्दस उस्ताह लोगों में पुश पोवर्शा करके प्रधानमंत्री नरें रमोदी का स्वागत लोग एक सेलफी लेने के लिए इन शणों को कैद करने के लिए म तमिलनाडू की यात्रा करनाटक के बाद अब कहीं न कहीं एक दक्षडा पता भियान की तरह तमिलनाडू को भी फतह करने की कोशिस राजदीति ग्रूप से इन द्रिश्चों को किस तरीके से परिभाशित करेंगे विनोद मिश्र कि मैं अभी सुन रहा था आपने रिपोर्टर इसी कुमार को और ये मैं देख रहा हूं जब ये दिरिश्ची को तो मैं कह सकता हूं कि अदभुत अकल्प निये कि अब तक जो डिस्कोर्स था कम से कम उत्तर और दक्षिन को लेके आज वो लिजे लगता है कि जो संपुन भारत की बात जब आप कहते थे अभी आपने अपनी चर्चा में कही है तो मुझे लगता है कि सारी खाई जो है वो पट्टी नजराई है कि ये जितने उत्ता आप लोगों में देख रहे हैं और जिस तरह की उमंग है और प्रियम को के अविबादन रिले रहे हैं सब का तो आपको ये बात मानना पड़ेगा कि जब पीम मुदी कहते हैं अब की बार 400 बार तो ये 400 बार का ये सबसे पते ध्वन जो है वो इस लोगों के उत्साते और इनके के वुराना नहीं होता है इस जो प्रफुलिस्ट जो समाघ है वो सारे जगह के लोग इस तरह ते लाइन में खरें चब्ने जैसा इतने भ्यस्ताम इलाके में आप गह सकते हैं कि इतने लोगों में इतनी फूर्षत में आप देखने के लिए यहाँ पर लंबे इंजार करते और अपने अपनी बारी का इंजार करते प्रैमस से ठालम के बहुत प्राइम्नेंट मेंपने में इतने वर्तों के बाद आनल संस्कृति का जो जो ढर्रजबाहत संगोल आपन마य यह थाई जो पटी है वो युनाइटेज नेशन में जब प्राइमनिसर कहते थे कि दुनिया की कोई भी गर्पाचीन भासा है तो यह हमारी तमिल भासा है यह तमिल संगम का जो एक पुराना हमारा इतिहास रहा है भारत की पुरानी परंपरा और संस्कृति रही है उसको पु प्राइमने तक भारत एक है भारत की संस्कृति एक है तो उसकी आपको प्रप्रवारी दिख रहे थे दूसरी बात जो रिश्टिक वार कह रहे थे जो नौव पार्टियों का वह कितना चेंज आने वाला है चार जून के बाद लोगों को पता चलेगा यह सच्वे चौक आन इसको पिम अपने एज़ेश्र्में बारबात न मरसना की बात करते से यह नौत ना मैं यकीन दिलाता हूं त कि ये यूपी का इस्boys मंदेवाला है यहिन है अपने-पने अपने एचिछ के जो समू है उपने अपने अपने इलाके में मात पूर लीडर है उनकी अपनी एक भूमिका है, BJP ने पहनी बार उन सारे लोगों के साथ में, सारे टीम के साथ में, एक एलाइंस किया है और एक पावरफुल फोर्स बना है, कन्या कुमारी से लेके, और चेने से लेके, और सारी जगा पे आप देखें कि BJP के जितने कैंडेट करें हैं, उसके साथ में, वो सारे फोर्ट भी रहे हुए, दूसरा जो सबसे इन बॉर्डेंट है, जो पीन के साथ अपना मलाई देखते हैं, कि पीन ने अपने कार्ज करता पे, अपने कैडर पे, अपने ध्यक्ष पे कितना भरोसा किया है, कि जिस दिन AI-DM के ने सिकायश की थी, कि आपक जब तक ही आप अन्ना मले को नहीं हटाते हैं, और प्राइम निस्टर मोदी और बिजेपी ने उसे नहीं माना, और अपने अन्ना मले के वह स्थापित किया, तो आज देखिए, कि अन्ना मले इन सारे AI-DM के, DMK के एगेंस्ट में, एक दूरूप बन गया है, एक सेंटर ब इन सारे तो इनकी भी भूमिका आप एक नित्रीत की भी भूमिका है, तो कारजक्र्टाओं की भी हुमिका है, weekलाbel में, तिजितने बरसों से जगन आप क कह सकते हैं कि लगातार बेहनत करके पिछे वह सालसे, वो दोर पहुंच रहे हैं, और ये भीर आज उनके उसी बेहन पूरा का पूरा भाजपा का रहां लगातार इस दक्षडी राज में हम दो तस्वीरे देख रहे हैं वो निश्चित तोर से सभी राजदीतिक दलों के लिए विशिष्ट इस माइने में भी होंगी कि किस तरीके से राजदीतिक रूप से अनुरुवर धर्ती पर भी एक सतत म रूप पे इस चुनाओ को देखते हैं आपने कहा कि बहद हम होगा यह चुनाओ सामाजिक सांस्कृतिक दिश्चिकोर से तो युनोजी ने इसे व्याक्षाइद किया ही राजदीतिक रूप से बड़े प्रतिध्वन सुनाई देंगे जो भी आएंगे क्योंकि यह साथ साथ नहीं है लेकिन तमिल मनुला कांगरेस और पीमक जैसे राजदीतिक दल हैं किस रूप में देखते हैं जो वैक्यूम या फिर जो राजदीक कमी या फिर राजदीक रिप्लेस्मेंट की बात आती है चाहे वो कांगरेस विरोधी मतों का हो चाहे वो एया ये डीमक के राजदीक रसाकशी से उप्जे मतों का हो या फिर डीमक विरोधी मतों का हो उस पर कहीं न कहीं भाज़पा की नजर है रिशेट अगर हम तमिल नाडू की सियासत को देखें तो तक्रीवन सावन साल से हमें देखा है कि जो राजदीक पार्टियां हैं जो यहां सी राजदीक में या तो एया ये डीमक या डीमक की साथ ही सबल आगे बढ़ पाई है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये चुनाव इसमाइने मे लगातार दक्षण के दोरे पर प्रधान मंत्री नरेंद मोदी रहे हैं अगर देखें तो पिछले सौ दिनों में सात्वी बार तमिल नाडू पहुचे हैं दक्षण पर विशे इस फोकस है भाजपा का इस चुनावी संग्राम में करना तक को यूं तो दक्षण का द्वार माना जाता है लेकिन इस तो दूर दक्षणी राजे तमिल नाडू में भाजपा का आप एक्षित प्रदर्शन नहीं रहा और भाजपाओ बहतर प्रदर्शन करने के लिए हंदोशा ततपर रही है इस राजज में शेतरी दलों के साथ गडबंधन के साथ भाजपा करने के लिए लोगों का जंसेलाब उम्रा है सबकर लोग दोनों तरफ कतार बढ़ होकर प्धान मंतरी का अभीवादन कर रहे हैं और देखे तो अलग-अलग तरीके से परंपरागत तरीके से प्धान मंतरी नरेदर मोदी का स्वाजप हो रहा है कुछ लोग जंता भारती जंता पाड़ी के जंडे लेकर तो कुछ लोग पौराडी के पात्रों के रूप में अपने को सजधश कर वहां पर पहुंचे हैं तो ये विशेस आकरशन देखने को मिलता है प्रधान मंतरी नरेदर मोदी के रोर्षों में छोटे-छोटे बच्चों को लेकर माताये बहने से पहुंचती है और एक अलहदा अंदाज एक अलह विशेस्ट आकरशन प्रधान मंतरी के व्यक्तित तुका लोगों को खीश लेके आता है किसी विराजनीतिक दल से संबध्ध हों लोग लेकिन रूप्शों की जब बात होती है तो बड़ी संख्या में जंता जनारदन पह आधान मंतरी का देख रहे हैं किस तरीके से अभिवादन कर रहे हैं जंता जनारदन का अपने विशिष्ट अंदाज में पुछ पोवर्शा के साह साथ क्या कुछ कितना लंबा ये रोड़ शो और क्या कुछ रोड के अपने वह मतलब जो रूट होगा वो क्या कुछ है और और हम देख रहे हैं कि उच्छा खुद बया करते हैं दिरिश्यों में दिरिश्यों हम अपने सब बाद्याता रिश्यकुमार से जुड़े की कोशिश करेंगे यह सीधी तस्मीरे हमें मिल गई हैं चिनलेई से प्धानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक झालक देखने के लिए लोगों का जनसेलाब उमल पड़ा है और लगाकार प्धानमंत्री नरेंद्र मोदी तमिल्णाडू के दर्वे पर रहे हैं पहले अगर चाहे राम मंदिर के अने जगों पर जाकर प्रधानमंतरी नरेंद्रमोदी ने पूझा आर्शना की थी और पिछले सौधीनों में अगर देखे थो शाथमीं भार रधानमंतरी नरेंद्रमोदी पहँचे पहुचे हैं जबरदत तुथ साह लोगों में जनता पुष्पवर्शा करके अपने प्रियनेता का स्वागत कर रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी अभिवादन स्विकार कर रहे हैं और साथी साथ जनता अभिवादन का जवाब दे रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी जनता जनारदन के सामने सिर्ज हुक द्रिश्य खुद बया करते हैं लोगों का उत्साह, लोगों का जजबा, लोगों का प्रधानमंत्री के प्रतियाकरश्वन की किस तरीके से पुष्पवरशा करके लोग अभिवादन कर रहे हैं, सेल्फी लेना चाह रहे हैं, द्रिश्यों को कैद करना चाह रहे हैं, क्या कु जन्ता यहां पर उनका आविवादन करने के लिए यहां पर एकत्त हुई है और हम जानते हैं कि चेन्यायी की जो संस्कृती है जो इसको लोड़ा है और पिछले अगर हम इनके यात्राइओ के दोरान देखें, उहना ने श्कांद को रिखांकित किया है कि जो भारत की जो संस् तमिन का जो पंगम है उसको यहां पर विस्तार करते हुए दिखाई दे रहे हैं पडान मंस्री नरेंद्र मोदी और इस पूरे के पूरे डोड-्शो को अगर हम देखें तो यहां पर तमाँ जो पना कार हैं अपने घीत, कंगीत और मिर्थ के माध्यम से यहां पर उनके स्वागत में एकत्रत हुए हैं हमने देखा है यहां पर सता स्पूर्स ऐसे भी लोग थेकित जो यहां पर एकप्रित हुए और उनके अविवादन के लिए उनकी एक जलक पाने के लिए यहां पर मौदूद रहें अपनी जिसे कहते हैं बौडी लेंग्विज के माद्यम से वो लोगों से जुड़ते हैं और जैसे कि हम पा रहे हैं कि पुछ वर्शा के माद्यम से और तमाम जो लोग हैं उनमें एक अस्तीम उस्ता दिखाई दे रहा है इसमाइने में जबकि पदान मंत्री जब भी जन्ता क के लीच में एक सामन जेट और एक जिसे कहते हैं तार्तम में बनता हुआ भी दिखता है यहां पर हमने तमाम लोगों से बात की तो उन्हों ने यहीं बताया कि जो इस समय माहौल है और इस माहौल में वो प्दान मंत्री को देखने के लिए और उनका उप्सा वर्दन करने क की लिए यहां पर एक प्रिक देखें चुनावी मौसम चल रहा है इस तरीके से आपने जिक्र किया काशी तमिल संगमम का सोमनाथ तमिल संगमम का इन सब का आयोजन पिछले दो वर्षों से हम देख रहे हैं कई वर्षों से देख रहे हैं राजिनीतिक पर्णाम या जनाद इससे इतर भी एक बात हम यहां पर चर्चा करना चाहेंगे कि जो कहीं न कहीं एक उत्तर और दक्षण की संस्कृतियों में विलगाओ की बात कही जाती थी संस्कृतिय तो हमारी एक ही है लेकिन उसको व्याख्याईत परिभाशित करने की कोशिश की जाती थी कि दो संस्कृतियां हैं सच्चाईती है सनातन संस्कृति आध्योपांत हिमाले से लेकर धनुषकोटी तक है तो किस तरीके से जो सामाजिक सामांजस से या जिस तरीके स अगर आप देखे तो पिछले दशक में अगर हम इस बात तो रिखांशिक करें कि इस दौरान चाहिए और इस तो हम सफल होते हुए भी देख रहे हैं कि जो जैसे कि आपने कहा कि एक पोशिश होती थी अगर हमने देखा है कि भारत की सीमाओं पर अगर कोई नौर्ट का है अगर कोई पंजादी है शिख है जट है तो मराठी की मैदान में रहा है तो इस पूरे के पूरे बाहूल को हमने हमेशा से देखा है लेकिन सियाती रूप में अगर किसी में इसको जोड़ने की कोशिश की है तो प्रभान मंतरी नविम्र मोदी में कोशिश की है और इस कोशिश में उन्होंने इस बात को जनता के सामने रखा कि हम सब एक हैं और हमारी जो तांसिकितिक और जो राजनेतिक पहलू है अगर उसको भी देखें तो वो सब एक हैं और इसी वज़े से पासी समागम उसके माध्यम से जो उप्तर दख्षी का जो बेल है उसको यहां पर कराया गया एक और आप तुम्हें घटना करम बताना चाहूँगा जिसमें की जो तमिलाडू का एक टीक है सेंगोल उसे सेंगोल को पमिल संसकितिक से लेकर उनोंने पूरे जो संसक में जब उसको पहुचाया तो वो एक ऐसा लमा था जिसमें हर पमिल ने इस बात को अपना गर्व मैस करनाटक तो दक्षन का द्वार कहा जाता था करनाटक में बीजेपी लगातार सरकार बनाने में भी अलग-अंतराल में वो कामियाब भी रही लेकिन तमिलाड वो अपेक्षित सफलता भाजती जन्ता पार्टी को नहीं मिली अब इस पूरे प्रयास को यह पिर इस तरीके के रोड़शो को या इस तरीके से लगातार चुनावी धारदार प्रहार को, चुनावी प्रशार को क्या आप मान के चलते यह भाजपा का दक्षड़ा पत्थ अभियान है अगर हम देखे तो इस सुनाव इस माइने में भी जाना जाएगा कि किस तरीके से बार्थी जिन्ता पार्टी ने एक इमानदार प्रयास किया अपनी ताकत के दम पर सुनाव में उतरने का अब तक हमने देखा है कि डीम्से और एई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई- उनके साथ मिलकर उन्होंने एक मोर्चा बनाया है और इस मोर्चा नौ दलों की मदद से बीजेपी राज जी के तमाम समीकर्ण हैं उनको साधने की कुशिश कर रही है और इसमें हम कह सकते हैं जो पी-एम के है पट्टाली मकल गांची वक्ते मजबूत साथी के रुप में साथ है और ऐसे ही तमाम जो जटक हैं जिनकों की लेकर बीजेपी आगे बढ़ रही है अब बीजेपी को अगर इस माइने में सफलता मिलती है जो की कोशिश कर रही है लगातार और उन्होंने इन चुनावों के दौरान कोशिश यही है कि या तो अपने साथियों के साथ ज अपनी फतह हासिल करने का यह चुनाव उस माइने में जाना जाएगा कि प्रयास किये गए और इन प्रयासों को और एक खांकित करने के बाद सफलता मिलेगी उसके माइने में एक दाटा के रूप में भी एक खांकित है कि जो चीजे पतक पर लाई गई थी उसमें कितनी सफ साह लोगों में पुश पवर्शा करके प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी का स्वागत लोग एक सेलफी लेने के लिए इन शणों को कैद करने के लिए मोबाइल में अपने ततपर दिख रहे हैं उत्सुख दिख रहे हैं और एक जवरदस्त उतकंठा दिख रहे हैं चाहे व आज दीतिक रूप से इन द्रिश्चों को किस तरीके से परिभाशित करेंगे विनोद मिश्र जितने उत्सा आप लोगों में देख रहे हैं और जिस तरह की उमंग है और प्रियम को के अभिबादन रिले रहे हैं तब का तो आपको यह बात मानना पड़ेगा कि जब यह मोदी कहते हैं अब की बार चार सो पार तो यह चार सो पार का यह सबसे पते ध्वन जो है वो इस लोगों के उत्सा से और इनके उमंगों से दिखाए दीती है तब से इंपॉर्टन चीज़ यह है कि जो रिशीक उमारा भी बता रहे थे कि इस दोर में जो नेरेटिव थे वो नेरेटिव कैसे ढौस्ट हुए है नेरेटिव भूस्त हुए यह एक दिन का नहीं है यह एक द अस्ताम इलाके में आप गया सकते हैं कि इतने लोगों में इतनी फुर्शत नहीं है कि लोग एक प्राइमनिस्टर को देखने के लिए यहां पे लंबे इंतिजार करते और अपने अपनी बारी का इंतिजार करते प्राइमनिस्टर को हाथ लाते हुए दीखें लेकिन ये जो पटी है इसके पीछे कासी तमिल समागम की बहुत ही बहुत पून भूमिका रही है यह जो खाई पटी है वो पाध्यामेंट में इतने वर्सों के बाद तमिल संस्कृति का जो धजबाहत संगोल है उसकी अस्षापना है यह खाई जो पटी है वो युनाटेट नेशन में जब प्रेमिनिसर कहते थे कि दुनिया की कोई भी गरप्राचीन भासा है तो यह हमारी अम्हादशा है यह तमिल संगम का जो एक पुराना हमारा इतिहास रहा है भारत की पुरानी परंपरा और संस्कृति रही है उसको पुनरत स्थापित किया है तो यह लोगों में यह जो करके दिखाया है कि उत्तर से दक्षिन तक भारत एक है भारत की सर्भावित का एक है भारत की संस्कृति एक है तो उसकी आपको ते धोरी दिख रहे थे दूसरी बात जो रिसिक वार कह रहे थे जो नौ पार्टियों का वह कितना चेंज आने वाला है साइट चार जून के लोगों को पता चलेगा कि इस तक में चौका आने वाला है जिसको पियम अपने अग्रिस में वारबाद नौ रफना की बात करते से ये नौ रफना आपको मैं यकीन दिलाता हूं एक यह यूपी का ही फ्यच्ट लाने वाला है अपने अपने छेतर के जो समू है वह अपने oldest अपने अड़ा के लेकर्ण के लिखिशूर्ट है उनकी अपने अमेस भूमिका प्लिये भीज्टि बीड़ा कोमांकान टारे लोगों के साथ में तारे टेम के साथ में लाइंस की आ house कास्थ वराना पॉर्वार पश्राइडर पे अपने का अध्याक्ट पे कित्ना वरोसा किया है तिस दिन एडियम्क ने सिकाइड की थी कि आपका विज़ेपी के साथ हमें लैंस टोर लेंगे जब तक यह अन्हामलेक नहीं हटाते हैं और प्राइम निस्टर मोधी और विज़ेपी ने उससे नहीं माना और अपने अन्नामले को अस्थाफित किया तो आज देखिए कि अन्नामले इन सारे AIDMK, DMK के एगेंस्ट में एक दूप बन गया है, एक सेंटर बन गया है, लोगों में एक यकीन दिलाया है, जमीनी अस्थर पे काप करके, इमानदारी से काम करके, हम करना तक हम तमिलाडू मे पनामले काप पहुच रहे हैं, अज द गया है, और ये बीर आज उनके उस बहनत का एक प्रतिफल दिखाए देता है, सब्सक्राइब